Friends, our YouTube channel paramedical career academy में। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको सीएचओ का जो अनसॉल्व क्वेश्चन पेपर दिखाया था, पेपर जो आपका इस लेवल का है, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको ये भी बताया था हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर, ठीक है, मलेरिया इंस्पेक्टर या हेल्थ इंस्पेक्टर या टीबी हेल्थ विजिटर की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं तो उनमें से उनके काफ़ी क्वेश्चन जो है fifty percent matter same to same आया हुआ है, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि ये क्वेश्चन इस एग्जाम में इस तारीख को आ चुका है, ठीक है। तो अब मैं आपको जो है इस वीडियो में आज सारे क्वेश्चन सॉल्यूशन करके बताऊंगा, ठीक है, इनके आंसर्स क्या है प्रत्येक क्वेश्चन के। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, एंड तक देखिएगा, क्योंकि जो बच्चे हेल्थ इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं, मलेरिया इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं, टीबी हेल्थ विजिटर की तैयारी कर रहे हैं या S T S S T S का जो वैकेंसी आया है यूपी एन एच एम के थ्रू और बिहार एन एच एम के थ्रू जो एस टी एस का वैकेंसी आया हुआ है, तो वो बच्चे तो खास करके इस पेपर को प्लीज़ पूरा एंड तक देखें। सारे क्वेश्चन का मैं यहाँ पर सॉल्यूशन दूंगा आपको। इनमें से काफ़ी क्वेश्चन जो है रिपीट मिल जाएंगे देखने को UP N H S, UP N H M senior treatment supervisor में और Bihar N H M senior treatment supervisor में। तो अपन यहाँ पर पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो है आपके इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी सात अप्रैल को, ठीक है। ये एक बार आपको पेपर दिखा देता हूँ, ओरिजिनल पेपर है, ठीक है, आप ये देख लीजिए। फिर अपन क्वेश्चन जो है सॉल्यूशन करते हैं इसका, ठीक है। दूसरा जो क्वेश्चन है यहाँ पे थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छा सा दिखे। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है आपका, भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो इसमें आपके करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, श्री रामनाथ कोविंद, ठीक है। Question number three, MTP act भारतीय संसद द्वारा कब लागू किया गया? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकहत्तर में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी बीमारी का भारत से उन्मूलन किया जा चुका है? ठीक है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। एक मिनट, यहाँ पे क्वेश्चन पूरा नहीं दिखा रहा, नहीं दिख रहा है तो आपको पूरा क्वेश्चन दिखा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर में निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी बीमारी का भारत से निर्मूलन या उन्मूलन किया जा चुका है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, इसमें आपका पोलियो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, हरित क्रांति या ग्रीन रिवोल्यूशन का आह्वान किसने किया था? तो क्वेश्चन नंबर फाइव में करेक्ट आंसर हो जाएगा option C M S Swaminathan ने।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत में स्वच्छ भारत अभियान का शुभारंभ कब किया गया था? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी दो अक्टूबर 2014 को। ये क्वेश्चन जो है आपके 2014 का जो रेलवे में वैकेंसी आया था हेल्थ एंड मलेरिया इंस्पेक्टर का, उसमें ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। और उसके अलावा जो है ये क्वेश्चन आपको मैं बता दूं, चंडीगढ़ म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन में जो सैनिटरी इंस्पेक्टर का वैकेंसी आया था उसमें भी ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो आपको प्लीज़ एक एक क्वेश्चन ध्यान से देखना है और एंड तक पूरा पेपर देखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया को ग्लोबल वार्मिंग का जिम्मेदार ठहराया गया है? तो क्वेश्चन नंबर सात का करेक्ट आंसर आएगा option A green house effect. Question number eight, निम्नलिखित में से कौन सा रोग फीको ओरल माध्यम से नहीं फैलता है? तो क्वेश्चन नंबर एट में करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए कसरा। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग फीको ओरल माध्यम से नहीं फैलता है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए कसरा। क्वेश्चन नंबर नाइन, दस्त रोग में मृत्यु का मुख्य कारण कौन सा है? क्वेश्चन नंबर नाइन, दस्त रोग में मृत्यु का मुख्य कारण कौन सा है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी निर्जलीकरण, जिसमें अपने क्या है बच्चे के अंदर जो है पानी की कमी हो जाती है और उसको जो है मृत्यु का मुख्य कारण यही होता है। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से पाँच वर्ष से छोटे बच्चों की मृत्यु का मुख्य कारण क्या है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन में option B pneumonia. Question number eleven, बच्चों में सामान्य कैपिलरी रिफिल समय नॉर्मल कैपिलरी टाइम कितना होता है? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपका करेक्ट आया ऑप्शन बी तीन सेकंड से कम। Question number twelfth, question number twelfth है, आप एक छः माह के बच्चे के विकास का आकलन कर रहे हैं, सामान्यतः निम्नलिखित में से आप क्या उम्मीद कर सकते हैं? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बच्चा स्वयं बैठ सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी बच्चा स्वयं बैठ सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत में जन्म के समय नवजात का वजन सामान्यतः कितना होता है? Very very most important question है, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, हर एक एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। 1.5 से 2.5 केजी या किलो, 2 केजी से 3 केजी, 2.5 केजी से 3.5 केजी, 3 केजी से 4 केजी या किलो, ठीक है। तो 13 में आपका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी 2.5 से 3.5 केजी।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जब कंगारू मदर केयर के एम सी प्रदान की जाती है वह कम से कम कितने समय तक प्रदान करनी चाहिए? तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी, कम से कम एक घंटा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फिफ्टीन, लेबर रूम का तापमान डिग्री सेल्सियस में कितना होना चाहिए? फिफ्टीन में आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, छब्बीस से अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में से कौन सा हीमोग्लोबिन मानव के दूध ह्यूमन मिल्क में पाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी आईजीए। दोस्तों इस क्वेश्चन को रट लीजिए, बहुत बार ये क्वेश्चन जो है रिपीट होता है, ठीक है। Question number seventeen, BCG vaccine का इंजेक्शन किस प्रकार लगाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हेल्थ इंस्पेक्टर में हर एक एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। और इसको आप अच्छे से रट लीजिए क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें जो है आपका सिलेक्शन रोक देती है। जो क्वेश्चन सीजी होता है अगर वो आपने सही नहीं किया तो आपका सिलेक्शन रुक जाता है। तो प्लीज़ इन क्वेश्चनों को बहुत ही बारीकी से देखिए आप। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इंट्राडर्मल लगता है बीसीजी का वैक्सीन, ठीक है, या इंजेक्शन जो है इंट्राडर्मल दिया जाता है। Question number eighteen, Koplik spot किस बीमारी में देखने को मिलते हैं? तो एटीन में आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, कसरा। कोप्लिक स्पॉट जिसको अपन बोलते हैं मोटे मोटे से दाने हो जाते हैं पूरी शरीर में, पूरी बॉडी के अंदर, तो वो कसरा बीमारी में होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, समेकित बाल विकास सेवाएँ योजना I C D I C D S scheme के लाभार्थी कौन है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइनटीन में ऑप्शन डी, ए और बी दोनों। इसमें आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, ए और बी दोनों। दोस्तों इस वीडियो को आप ज़रूर अपने फ्रेंड्स को शेयर करिएगा जो staff nurse, pharmacist, lab technician, ठीक है, इनकी तैयारी कर रहे हो, तो क्योंकि ये सभी बच्चों के लिए जो है अपना कॉमन चैनल है पैरामेडिकल कैरियर एकेडमी। इसमें ऑल पैरामेडिकल स्टूडेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस पेपर आपको दिखाए जाएंगे, ठीक है, वैकेंसीज बताई जाएगी। कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम हो तो हम आपकी हर एक परेशानी को जो है अपने चैनल के माध्यम से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कैल्शियम का सबसे बढ़िया स्रोत क्या है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, दूध। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा माइक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है? तो ट्वेंटी वन में आपका करेक्ट आंसर रहेगा option C, vitamins. Question number twenty two, निम्नलिखित में से कौन सा वाटर सोल्यूबल विटामिन है? तो ट्वेंटी टू में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, vitamin C. Vitamin C जो है वाटर सोल्यूबल विटामिन है, तो विटामिन सी इसका करेक्ट आंसर है option B is right answer. Question number twenty three, निम्नलिखित में से कौन से खाद्य पदार्थ से विटामिन ई की सबसे अधिक मात्रा मिलती है? तो ट्वेंटी थ्री में आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, सनफ्लावर ऑयल में। Question number twenty four, vitamin C की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो ट्वेंटी फोर में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, scurvy.
बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, हर एक एक एग्जाम में जो है देखने को मिलता है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, बच्चे को पूरक आहार, ठीक है, कब शुरू कर देना चाहिए? क्वेश्चन को एक बार फिर दोबारा रिपीट कर देता हूँ। बच्चे को पूरक आहार कब शुरू कर देना चाहिए? तो ट्वेंटी फाइव में आपका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, छः माह की उम्र पर। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व टिश्यू रिपेयर के लिए आवश्यक है? ट्वेंटी सिक्स में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोटीन। प्रोटीन जो है एक्सरसाइज करने के टाइम चाहिए, क्योंकि अपने जो बॉडी के अंदर टिश्यूज जो होते हैं टूटने का काम करते हैं और उनको रिपेयरिंग का काम करते हैं प्रोटीन्स, ठीक है। जब अपन एक्सरसाइज करते हैं तो मसल्स अपनी टूटती है, उसी मसल्स को दोबारा से रिपेयर रिपेयर करने के लिए जो है प्रोटीन की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ट्वेंटी सिक्स में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण डेंगू बीमारी का नहीं है? तो ट्वेंटी सेवन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ट्वेंटी सेवन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हल्का बुखार। डेंगू में जो है हल्का बुखार नहीं होता है, तेज बुखार होता है, सिर दर्द बहुत तेज होता है इसमें, ठीक है। तेज बुखार इसका राइट आंसर है। आंखों में भी दर्द होता है, जोड़ों में भी दर्द होता है। तो ऑप्शन बी जो है डेंगू बीमारी का जो है लक्षण नहीं है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सेवन में। ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, वी वी एम का फुल फॉर्म क्या है? तो ट्वेंटी एट में आपका करेक्ट आंसर है option B, vaccine vial monitor. बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत से एग्जाम में जो है ये रिपीट हुआ है। खास कर के वो बच्चे को तो पता ही होगा जो हेल्थ इंस्पेक्टर कोर्स कर रहे हैं, ठीक है, उनके काफ़ी बार ये फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, नौ माह पर विटामिन ए की डोज कितनी होती है? ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर होगा option B. Question number thirty, किसी वस्तु सतह को कोरोना वायरस से संक्रमण मुक्त किस रासायनिक पदार्थ से किया जाता है या किया जा सकता है? तो थर्टी में आपका करेक्ट आंसर आएगा सोडियम हाइपोक्लोराइड से, ठीक है। सोडियम हाइपोक्लोराइड जो होता है ये एक तो टेन परसेंट आता है, ठीक है, तो इसको क्या है एक परसेंट बनाना होता है, तो इसमें नौ परसेंट जो है पानी मिलाना पड़ता है, तब जा करके ये जो है सैनिटाइज करने लायक बनता है, ठीक है। Question number thirty one, multi drug multi drug resistant tuberculosis के इलाज की अवधि कितनी होती है? तो थर्टी वन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, कम से कम चौबीस से सत्ताईस माह। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, गर्भवती महिला को टिटनेस टॉक्साइड के दो टीके लगाने के बीच कम से कम कितना अंतराल रखना चाहिए? तो थर्टी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, कम से कम चार सप्ताह का। दोस्तों बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गर्भवती महिला को टिटनेस टॉक्साइड की दो टीके लगाने के बीच कम से कम कितना अंतराल होना चाहिए? कम से कम आपका जो है इसमें थर्टी टू का राइट आंसर है ऑप्शन सी, कम से कम चार सप्ताह, ठीक है, फोर वीक।
थर्टी थ्री क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कौन सी वैक्सीन जन्म के समय दी जाती है? तो थर्टी थ्री में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A B C G O P V hepatitis B. Thirty three का राइट आंसर होगा option A. Thirty four question है, कोविड नाइन्टीन या कोविड उन्नीस बीमारी का कारक क्या है? बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, प्रोटोजोआ। तो थर्टी फोर में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B virus. Thirty five question है, मानव शरीर में कितनी हड्डियाँ होती है? बहुत ही सरल क्वेश्चन है और कॉमन क्वेश्चन है, हर एक एग्जाम में देखने को मिल जाता है ये भी, ठीक है। तो थर्टी फाइव में आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी दो सौ छः। Thirty six thirty six question है आपका, टीबी की जांच के लिए किए जाने वाले ट्यूबरकुलिन टेस्ट को क्या कहते हैं? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Mantoux test. Thirty seven question है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? थर्टी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा option B liver. Thirty eight question है, टेस्टेस द्वारा बनाया जाने वाला हार्मोन कौन सा है? थर्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा option A testosterone. Thirty nine question है, लीवर में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संग्रहित या स्टोर होता है? तो थर्टी नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन डी ग्लाइकोजन। फोर्टी नंबर का क्वेश्चन है, किसी आबादी या समुदाय में कोई संक्रमित रोग से पहले रोगी को क्या कहते हैं? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टी का option B primary case. Question number forty एक बार फिर रिपीट कर देते हैं, किसी आबादी या समुदाय में कोई संक्रमित रोग के पहले रोगी फर्स्ट केस को क्या कहते हैं? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B primary case. Forty one question है, राजस्थान की शिशु मृत्यु दर कितनी है? तो फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सैंतीस प्रति एक हजार पर। Question number forty two, B M W से क्या तात्पर्य है? तो फोर्टी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा biomedical waste option B. Forty three question है, रक्तचाप बीपी मापते समय इंस्ट्रूमेंट की नलियों या ट्यूब को हाथ के किस ओर रखना चाहिए? तो फोर्टी थ्री का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी अंदर की ओर, ठीक है, अंदर की ओर मेडिकल।
फोर्टी फोर क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत की कुल प्रजनन दर कितनी है? तो फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर है option B two point two. Forty five question है आपका, टाइफाइड बीमारी का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत से एग्जाम में जो है आपको देखने को मिला होगा, ठीक है। तो फोर्टी फाइव का करेक्ट आंसर है आपका Widal test, option A. Forty six question है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? तो फोर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर रहेगा आपका जेनेवा, ऑप्शन बी। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके बहुत बार रिपीट हुआ है, ठीक है। हेल्थ इंस्पेक्टर वाले, सैनिटरी इंस्पेक्टर, मलेरिया इंस्पेक्टर की तैयारी करने वाले बच्चे इस क्वेश्चन को अच्छे से रट लीजिएगा, ठीक है। फोर्टी सेवन क्वेश्चन है, जल के शुद्धिकरण के लिए कौन सा रासायनिक पदार्थ इस्तेमाल किया जाता है? तो फोर्टी सेवन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी ब्लीचिंग पाउडर। ये भी बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, हर एग्जाम में देखने को मिलेगा आपको। फोर्टी एट क्वेश्चन, एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र औसतन कितनी आबादी के लिए स्थापित किया जाता है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और हर बार देखने को मिलता है ये भी हर एक एग्जाम में। फोर्टी एट में करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी तीस हज़ार की जनसंख्या पर। फोर्टी नाइन क्वेश्चन है, वर्तमान में राजस्थान की मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी लगभग डेढ़ सौ प्रति एक लाख की जनसंख्या पर, option B is right answer. Fifty question है, देश में पिछली जनगणना कब की गई थी? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2011 में। फिफ्टी वन क्वेश्चन है, विश्व की कितनी जनसंख्या भारत में रहती है? फिफ्टी वन क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी लगभग सत्रह प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, पीने के पानी में प्री रेडिशियल क्लोरीन की मात्रा कितनी होनी चाहिए? बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फिफ्टी टू का राइट आंसर रहेगा option B zero point five M G per litre. Fifty three question है, भारत में राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब लागू की गई? बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा हूँ, सारे क्वेश्चन आपको जो है मैंने हेल्थ एंड सॉरी मैंने sanitary inspector diploma exam preparation के हिसाब से जो है अपने सीरीज चलाई थी, ठीक है। उसमें बहुत सारे वीडियो डाले हुए हैं, तीस के भी समथिंग, तीस से भी ऊपर हो जाएंगे वो। अब मैं बाकी की जो वीडियो है वो भी डालने वाला हूँ, तो उनमें ये सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है। और आपको ये आंसर मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, अगर आप वो वीडियो भी देखना चाहते हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और सारे वीडियो जरूर देखें जो सैनिटरी इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन एग्जाम की या डिप्लोमा एग्जाम की, तो वो सारे बच्चे उस प्ले लिस्ट को जरूर ओपन करें प्लीज़। उनका जो है लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। और ये सारे क्वेश्चन आपको देखने मिलेंगे, फिफ्टी थ्री क्वेश्चन मिलेगा आपको, ठीक है। और एक वो टाइफाइड टेस्ट का, ठीक है, वो क्वेश्चन देखने को मिलेगा। बहुत सारे क्वेश्चन हैं, मतलब कॉमन जो डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है, ये सारे क्वेश्चन आपको उन प्लेलिस्ट में देखने को मिलेंगे। और आप जो डिप्लोमा कर रहे हैं आसानी से पास कर सकते हो, ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ठीक है।
फिफ्टी फोर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का शुभारंभ किस वर्ष में किया गया? तो फिफ्टी फोर का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 2005 में। फिफ्टी फाइव क्वेश्चन है, आशा आशा सहयोगिनी सामान्यतः कितनी आबादी के लिए सेवाएँ प्रदान करती है? तो फिफ्टी फाइव का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एक हज़ार। फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी का भारत से उन्मूलन कर दिया गया है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी नारू रोग का। फिफ्टी सेवन क्वेश्चन है, जन्म तथा मृत्यु पंजीकरण अधिनियम के अनुसार जन्म का पंजीकरण कितनी अवधि में करवा लेना चाहिए? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 21 दिवस में। दोस्तों बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये डीएसएसबी में पूछा जा चुका है और रेलवे में भी पूछा जा चुका है, ठीक है। और डिप्लोमा जो करते हैं बच्चे सैनिटरी इंस्पेक्टर का, उनके तो ये क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। फिफ्टी एट क्वेश्चन है, खसरा मीजल्स वैक्सीन का रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है? बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फिफ्टी एट, इसको ज़रूर आप अच्छे से रट लीजिएगा। सब कंटिन्यूस दिया जाता है, option B is right answer fifty eight का। फिफ्टी नाइन क्वेश्चन है, एक वयस्क आदमी का बॉडी मास इंडेक्स कितना होना चाहिए? तो फिफ्टी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन बी बीस से पच्चीस। सिक्सटी क्वेश्चन है, बच्चों में दस्त रोग के इलाज के लिए ओ आर एस के साथ निम्नलिखित में से क्या दिया जाता है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी में ऑप्शन डी जिंक दिया जाता है, ठीक है। सिक्सटी वन क्वेश्चन है, प्रथमोपचार सॉरी प्रसवोत्तर रक्तस्राव में कौन सी दवा काम में नहीं ली जाती है? तो सिक्सटी वन का राइट आंसर हो जाएगा option C. Question number sixty two, प्रसव की संभावित तिथि पता लगाने के लिए पिछली माहवारी के समय पहले दिवस से कितने दिन जोड़नी चाहिए? तो सिक्सटी टू में करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी नौ माह में सात दिन जोड़नी चाहिए, ठीक है। सिक्सटी थ्री क्वेश्चन है, गर्भवती महिला में सामान्य श्वसन दर कितनी होती है? तो सिक्सटी थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अठारह से बीस प्रति मिनट। सिक्सटी थ्री का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। सिक्सटी फोर क्वेश्चन है, फीटोस्कोप से फेटल हार्ट साउंड गर्भधारण की कितनी अवधि बाद सुनी जा सकती है? सिक्सटी फोर का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी चौबीस सप्ताह बाद। बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन आपको जो है डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दी हुई है उसमें मिल जाएँगे, ठीक है। Health and malaria inspector, sanitary inspector या सैनिटरी इंस्पेक्टर डिप्लोमा की जो भी एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो सारे बच्चे उस प्लेलिस्ट में जितने भी वीडियो दिखते हैं आपको सारे वीडियो देखने चाहिए। सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है, रक्त में हीमोग्लोबिन की मात्रा कितने से कम होने पर गर्भवती महिला को एनीमिक कहा जाता है? तो सिक्सटी फाइव का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी ग्यारह जी प्रतिशत।
सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन है आई यू सी डी का क्या तात्पर्य है? तो सिक्सटी सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा option C. Sixty seven question, सामान्यतः फीटल हार्ट रेट कितनी होती है? तो सिक्सटी सेवन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक सौ बीस से एक सौ साठ प्रति मिनट। सिक्सटी एट क्वेश्चन है आपका, प्रत्येक प्रसव पूर्व जांच में निम्नलिखित जांचें की जानी चाहिए। बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिक्सटी एट क्वेश्चन में आपका करेक्ट आंसर है option B, haemoglobin, urine sugar, urine albumin. Option B is right answer. Sixty eight question. Sixty nine question है, एक गर्भवती महिला को चार माह के गर्भ पर टिटनस टॉक्साइड का पहला टीका लगा था, अब वह आठवें माह में जांच हेतु आई है, आप टीटी के टीके के बारे में क्या निर्णय लेंगे? तो सिक्सटी नाइन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, टीटी का दूसरा टीका लगाएंगे। सेवेंटी क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन की मात्रा जांचने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? तो सेवेंटी में करेक्ट आंसर होगा option B, N oblique ten H C L. Seventy one question है आपका, गर्भवती महिला को कौन कौन से संक्रमणों के लिए जांचना चाहिए? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा option B, H I V, hepatitis B और सिफिलिस के लिए जांचना चाहिए। सेवेंटी टू क्वेश्चन है आपका, फोटोग्राफ में अलर्ट लाइन और एक्शन लाइन में कितने घंटों का अंतराल होता है? तो सेवेंटी टू का करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन सी, चार घंटे का। सेवेंटी थ्री क्वेश्चन है, जन्म के कितने समय बाद नवजात शिशु को स्तनपान शुरू करवा देना चाहिए? तो सेवेंटी थ्री का करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन ए, एक घंटे के भीतर। सेवेंटी फोर क्वेश्चन है आपका, सामान्यतः प्रसव में औसतन कितना खून बह जाता है? तो सेवेंटी फोर में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पाँच सौ M L. Seventy five question है आपका, बायोमेडिकल वेस्ट रूल के अनुसार नाल को कौन सी थैली में डाला जाता है? तो सेवेंटी फाइव का करेक्ट आंसर ऑप्शन है पीली थैली में। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है, भारत में मातृ मृत्यु का सबसे प्रमुख कारण क्या है? तो सेवेंटी सिक्स का करेक्ट आंसर होगा रक्तस्राव, ऑप्शन डी। सेवेंटी सेवन क्वेश्चन है आपका, असुरक्षित यौन संबंध के बाद कितने समय के भीतर आपातकालीन गर्भ निरोधक गोली लेने से गर्भ ठहरने की संभावना कम होती है? तो सेवेंटी सेवन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, बहत्तर घंटे। सेवेंटी एट क्वेश्चन है आपका, प्रसवोत्तर बंध्याकरण प्रसव के कितने समय पश्चात किया जाना चाहिए? सेवेंटी एट का करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी, चौबीस घंटे से सात दिन।
सेवेंटी नाइन क्वेश्चन है, वैक्सेटोमी के बाद कितने समय तक किसी को परिवार योजना का अन्य तरीका इस्तेमाल करना चाहिए? तो सेवेंटी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तीन माह तक। एट्टी क्वेश्चन है आपका, लीवोनोर नॉर्जेस्टल L N G I U C D को कितने समय में बदल लेना चाहिए? तो एट्टी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पाँच वर्ष। एट्टी वन क्वेश्चन है, N E T E N गर्भधारण से कितने समय के लिए बचाता है? तो एट्टी वन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, दो माह तक बचाता है, ठीक है। एट्टी टू क्वेश्चन है, आई you C D का सबसे अधिक पाया जाने वाला प्रतिकूल प्रभाव क्या है? तो एट्टी टू में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। एट्टी थ्री क्वेश्चन है, एच I we संक्रमण पता लगाने के लिए कौन सी तकनीक अपनाई जाती है? तो एट्टी थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वेस्टर्न ब्लॉट या एलिसा टेस्ट। एट्टी फोर क्वेश्चन है, किशोरावस्था में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाली पोषण संबंधी कमी कौन सी है? तो एट्टी फोर का करेक्ट आंसर जाएगा option A, iron deficiency anaemia. Eighty five question है, विश्व में किशोरावस्था में मृत्यु का सबसे बड़ा कारण क्या है? तो 85 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, सड़क दुर्घटना। 86 क्वेश्चन है आपका, टेस्टोस्टेरोन एक हार्मोन है जो पाया जाता है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, पुरुषों तथा महिलाओं दोनों में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन पाया जाता है। 87 क्वेश्चन है आपका, किशोर बालक बालिकाओं में डीवॉर्मिंग के लिए एल्बेंडाजोल की डोज कितनी है? तो 87 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, चार सौ एम जी ओ डी और H S. Eighty eight question है आपका, गैर संक्रामक रोग नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा 88 में ऑप्शन बी, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संपर्क द्वारा नहीं फैलते हैं, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। 89 क्वेश्चन है आपका, किसी वयस्क व्यक्ति का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, हर एक एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगा। 89 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 120 ऑब्लिक 180 M M H G. Ninety question है, मधुमेह डायबिटीज मेलेटिस के रोगी के प्रमुख लक्षण क्या होते हैं? तो 90 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, ठीक है, उपरोक्त सभी सही है। 91 क्वेश्चन है, सामान्य व्यक्ति में H B A one C की मात्रा कितनी होती है? तो 91 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है छः पॉइंट जीरो प्रतिशत से कम।
92 क्वेश्चन है आपका, किसी वयस्क में रैंडम ब्लड शुगर की कितनी मात्रा से मधुमेह डायबिटीज मेलिटिस का संदेह होना चाहिए? तो 92 में करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 140 M G oblique D L से ज़्यादा। 93 क्वेश्चन है, मधुमेह डायबिटीज मेलेटिस की सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली जटिलता क्या है? तो इसमें 93 में आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी हाइपोग्लाइसीमिया। 94 क्वेश्चन है, मानव शरीर में कैंसर किस प्रकार फैलता है? तो 94 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी बी तथा सी दोनों इसके करेक्ट आंसर है। मानव शरीर में कैंसर किस प्रकार फैलता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बी तथा सी दोनों आंसर जो इसमें दे रखे हैं वो करेक्ट है, ठीक है। 95 क्वेश्चन है, निम्नलिखित सभी कारण स्तन कैंसर का जोखिम बढ़ाते हैं सिवाय एक के। तो 95 में आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कई व्यक्तियों के साथ यौन संबंध। 96 क्वेश्चन है, स्तन की स्वयं जांच करने ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन का सबसे उपयुक्त समय कब होता है? तो 96 में करेक्ट आंसर आएगा आपका ऑप्शन बी माहवारी के प्रथम दिन से 7 से 10 दिन बाद। 97 क्वेश्चन है, गर्भावस्था के दौरान तंबाकू सेवन से क्या हो सकता है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा 97 में ऑप्शन सी कम वजन वाला बच्चा, low birth weight baby. 98 question है आपका, इंसुलिन इंजेक्शन सामान्यतः किसके लिए दिए जाते हैं? तो 98 में करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन है टाइप 1 डायबिटीज मेलेटिस के लिए, ठीक है। 99 क्वेश्चन है आपका, सामान्य मानव विकास के लिए प्रतिदिन आयोडीन की कितनी, कितनी मात्रा की आवश्यकता होती है? तो 99 में करेक्ट आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन सी 100 से 150 microgram. Last and final question है आपका, कर्विक सर्वाइकल कैंसर से बचाव के लिए कौन सी वैक्सीन इस्तेमाल में ली जाती है? तो सौ का करेक्ट आंसर हो जाएगा एच पी वी वैक्सीन ली जाती है। Option D is right answer. तो दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं ऐसे ही नए पेपर के सॉल्यूशन के साथ। तो सभी दोस्तों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं, अच्छे से मनाइए, अच्छा खाइए, ठीक है। और आप एक हेल्थ इंस्पेक्टर बनने जा रहे हो, ठीक है, और सी एच ओ बनने जा रहे हो, तो आप सबकी जिम्मेदारी बनती है सबको जागरूक करें, ठीक है। बाहरी चीज़ों को अवॉइड करने के लिए बोले, घर पे शुद्ध बनाएं, शुद्ध खाएं, ठीक है। शुद्ध मतलब क्या बोलते हैं, मतलब, आ, शुद्ध के लिए युद्ध, ठीक है। तो ये आपका भी फ़र्ज़ है, सभी को जागरूक करें और मिलावटी चीज़ें कहीं पे भी हो तो उसके बारे में ज़रूर सूचना दें, ना खाएं ना खाने दें मिलावटी चीज़ें, क्योंकि आजकल जो खान पीन आ रहा है वो मिलावटी आ रहा है, इस वजह से काफ़ी प्रकार की बीमारियाँ जो है फैल रही है। तो आप सभी वीडियो को ज़रूर शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और इस चैनल पे जो है पैरामेडिकल स्टूडेंट को जोड़ने की कोशिश करें। हम आपके लिए ऐसे ही बेहतरीन काम करते रहेंगे, ठीक है। तो thank you, bye bye, take care.